Hello my dear students, welcome to IFAS. तो आज के इस वीडियो में हम लोग RPSC GRADE 2 MATHEMATICS का जो पेपर होता है उसका एनालिसिस करते हैं अच्छे से। देखिए, कोई भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करना चाहता है तो सबसे पहला ज़रूरी है कि उस एग्ज़ाम के बारे में सब कुछ जान ले। अब इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक ये आता है कि उस एग्ज़ाम में जो भी पूछा जाता है कि कहाँ से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये मालूम होना बहुत ज़रूरी है। इस ढंग से जो भी उस जो भी स्टूडेंट है उस पेपर का जो पैटर्न है, उस एग्ज़ाम को जो चाहिए वो अच्छे से कलेक्ट कर लेता है तो वो, वो स्टूडेंट आराम से एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाता है। सो, आज के इस वीडियो में हम RPSC GRADE 2 का जो मैथमेटिक्स का पेपर होता है उसको ज़रा अच्छे से एनालाइज करते हैं कि कौन से टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं ऑन एन एवरेज, ताकि आपको ये पता चलेगा कि कौन से टॉपिक को मुझे कितना टाइम देना है, कितना इंपॉर्टेंट है वो। तो मैंने आज के इस वीडियो में ये किया है कि जितने भी टॉपिक्स हैं हमारे मैथमेटिक्स के, उन सारे टॉपिक्स के ऊपर कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं ऑन एन एवरेज, पिछले जितने भी एग्जाम्स हुए उनमें कितने ऑन एन एवरेज क्वेश्चंस पूछे गए उसका एनालिसिस किया है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा टॉपिक हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, किसको कितना टाइम देना है। तो टॉपिक वाइज मैंने टॉपिक का नाम और उसके सामने on an average number of questions जितने भी पूछे जाते हैं उसका एनालिसिस किया है। चलिए देखते हैं। सो, सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं सेट्स एंड रिलेशन से। सेट्स एंड रिलेशन काफ़ी सिंपल टॉपिक होता है, यहाँ से क्वेश्चंस भी बहुत सिंपल सिंपल पूछे जाते हैं, union, intersection, then A cross B and all that, complement find out करो। ये सेट्स एंड फंक्शंस रिलेशंस हम अगर टॉपिक कंसिडर करें तो यहाँ पर ऑन एन एवरेज 3 से 4 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना। यहाँ पर 3 से 4 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सेट्स एंड रिलेशन से। चलिए दूसरे टॉपिक की तरफ बात कर लेते हैं, फंक्शंस। अब यहाँ पर फंक्शंस, आप बोलोगे कि सर फंक्शंस तो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से 2 या 3 ही क्वेश्चन सिर्फ। नहीं, फंक्शन सब में इन्वॉल्व है, चाहे आप लिमिट फाइंड आउट करो, कॉन्टिन्यूटी फाइंड आउट करो, डिफरेंशिएबिलिटी फाइंड करो, फाइंड आउट करो, हर जगह फंक्शंस तो आता ही आता है। सिर्फ फंक्शन, फंक्शन 1 1 ऑन 2, इसके बारे में यहाँ पर फंक्शंस के बारे में 2 या 3 क्वेश्चंस आपको ऑन एन एवरेज मिलेंगे RPSC GRADE 2 MATHEMATICS का पेपर। उसके बाद अगर हम बात करें ट्रिगोनोमेट्री, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है सेक्शन। यहाँ से तो 5 टू 6 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और क्वेश्चन सिंपल होते हैं, सीधा आइडेंटिटी पूछ लिया जा, पूछ लेते हैं या फिर कोई एक आइडेंटिटी सॉल्व करने को बोलते हैं और 4 ऑप्शन देते हैं को, कौन से इसका आंसर है, इस प्रकार के क्वेश्चंस। यहाँ से 5 टू 6 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ट्रिगोनोमेट्री से।
उसके बाद अगर हम मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट की बात करें, सबका फेवरेट टॉपिक होता है, सिंपल होता है कैलकुलेशंस, यहाँ से भी आपको तीन से चार क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे RPSC GRADE 2 MATHEMATICS के पेपर में। यहाँ पर बेसिकली आपको मैट्रिक्स की प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए और उसके साथ साथ डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज, डिटर्मिनेंट कब जीरो होता है, ये वगैरह जो भी प्रॉपर्टीज है डिटर्मिनेंट के मैट्रिसेस के, वो आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर तीन से चार क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। उसके बाद सिस्टम ऑफ इक्वेशंस, अब एक सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया जाएगा, आपको पूछेंगे कि क्या इसके पास यूनिक सोल्यूशन है, नो सोल्यूशन है, इनफाइनाइट सोल्यूशन है, या फिर किस वैल्यू ऑफ, अब कुछ सिस्टम दे दिया उसमें कुछ अननोन ऐड कर लिया के, और किस वैल्यू ऑफ के के लिए इसके पास यूनिक सोल्यूशन होगा, नो सोल्यूशन होगा, इस बारे में क्वेश्चंस पूछेंगे। तो यहाँ से तीन से चार क्वेश्चंस। लिमिट एंड कॉन्टिन्यूटी की बात करें तो ऑन एन एवरेज दो से तीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं लिमिट कॉन्टिन्यूटी के ऊपर। उसके बाद अगर हम बात करें डेरिवेटिव्स एंड इट्स एप्लीकेशंस के ऊपर, डेरिवेटिव तो हर कोई फाइंड आउट कर लेता है, ज्यादा उनका फोकस रहता है यहाँ पर एप्लीकेशन के ऊपर, तो डेरिवेटिव के जो भी एप्लीकेशन है ज्यादा वहां पर क्वेश्चंस दिखाई देंगे। तो तीन से चार क्वेश्चंस इस टॉपिक के ऊपर भी आपको पूछा जाता है, ठीक है। तो ये कुछ टॉपिक्स है, और भी हमारे पास कुछ टॉपिक्स है तो उनको भी देख लेते हैं जरा एक बार। तो यहाँ पर अगर हम दूसरा, दूसरे स्लाइड के ऊपर आ जाए तो यहाँ पर इंटीग्रेशन एंड इट्स एप्लीकेशंस, तो इंटीग्रेशन एंड इट्स एप्लीकेशन के ऊपर ऑन एन एवरेज दो से तीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डेफिनाइट इंटीग्रल पूछा जाता है बहुत बार, तो यहां से दो या तीन क्वेश्चंस आपको दिखाई देंगे इस एग्जाम में। डिफरेंशियल इक्वेशंस की बात करें तो यहाँ पर वन या दो क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। यहाँ पर आ, बात करें बेसिकली तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करो या फिर लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करो, एग्जैक्ट कब होता, किस वैल्यू ऑफ ए के लिए, या फिर कुछ डिफरेंशियल इक्वेशन देंगे और पूछेंगे कि किस वैल्यू ऑफ ए के लिए ये एग्जैक्ट बनेगा, इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। तो एक या दो क्वेश्चन यहाँ से डिफरेंशियल इक्वेशन से, ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का। फिर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन की बात करें तो चार या पांच क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन काफी सिंपल टॉपिक है, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन यहाँ से चार या पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात करें, प्रोबेबिलिटी यहाँ से दो या तीन questions on an average probability के ऊपर पूछे जाते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक टू डायमेंशनल ज्योमेट्री, अगर आप देख सकते हो यहाँ पर ये कितना इंपॉर्टेंट बन जाएगा, क्योंकि यहां से ग्यारह से बारह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सिर्फ टू डी ज्योमेट्री के ऊपर, राइट। तो आपको यहां से क्वेश्चन सॉल्व करते आना चाहिए। दो लाइंस दे दे, उनका इंटरसेक्शन आ गया तो एंगल फाइंड आउट करो, इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जा सकते हैं टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में, ठीक है। ग्यारह से बारह questions on an average. Vectors and geometry की बात करें तो यहां से ग्यारह से बारह क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं। और फिर अगर मैकेनिक्स की बात करें तो five to six questions on an average यहां पर इस टॉपिक के ऊपर पूछे जाते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर ये दो टॉपिक्स जो है ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, two D three D geometry and vectors, vectors algebra, right, dot product, cross product and all that. तो यहाँ से ये दो टॉपिक्स हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो गए, है ना। बाकी सारे यहाँ पर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन भी इंपॉर्टेंट हो गया, चार से पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बाकी टू थ्री टू थ्री क्वेश्चंस, यहाँ से पांच छह क्वेश्चंस ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद थोड़ा आगे चले तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की हम बात करें तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस से यहाँ से तीन से चार क्वेश्चंस ऑन एन एवरेज पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर हम बाइनोमियल थ्योरम की बात करें तो यहाँ से दो या तीन questions on an average. Sequence and series ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा। सीक्वेंस सीरीज सिंपल क्वेश्चन होता है, कन्वर्जेंट कब होगा, डाइवर्जेंट कब होगा, ऑसिलेटरी, इनके बारे में यहाँ पर, या फिर कोई सीरीज दे देंगे नॉन सीरीज और फिर उसकी सम पूछेंगे, इस प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं सीक्वेंस एंड सीरीज में। तो यहाँ पर पांच या छह क्वेश्चंस यहाँ पर इस टॉपिक के ऊपर पूछा जाएगा। स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो तीन से चार क्वेश्चंस ऑन एन एवरेज, और फिर नंबर सिस्टम की बात करें तो तीन से चार on an average, and surface area and volume find out करने के लिए यहाँ से दो या तीन क्वेश्चंस। तो ये कुछ टॉपिक्स है RPSC GRADE 2 MATHEMATICS में जहां पर ऑन एन एवरेज इतने क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको डिसाइड करना है कि अब देखिए कितने, अब मान लिया कि ये टॉपिक है, मान लिया कि आ, कुछ ऐसा टॉपिक है वन या एक या दो ही क्वेश्चन आता है डिफरेंशियल इक्वेशन से, तो उतना आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं तो उसके हिसाब से टाइम को भी डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। जैसे कि ये टॉपिक है तो इसको आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए, इसको अच्छे से पढ़ना चाहिए, ग्यारह से बारह क्वेश्चन, यहाँ से ग्यारह से बारह क्वेश्चंस, वेक्टर्स है, तो ऐसे टॉपिक्स को आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है और उस प्रकार से आपको प्रिपरेशन करनी है। तो आई होप आपका आज का ये जो वीडियो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है तो। सो, मिलते हैं फिर एक बार। सो, आज के सेशन के लिए सबको thank you, bye bye and happy learning.